Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे reasoning के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की, जिसमें आपको तर्क लगाना पड़ेगा। ठीक है, reasoning का मतलब ही आप जानते हैं क्या तर्क लगाना होता है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है देखिए 2012 में तो पूछा गया है, यदि पुलिस को शिक्षक कहा जाए, शिक्षक को राजनीतिज्ञ, राजनीतिज्ञ को डॉक्टर और डॉक्टर को वकील तथा वकील को सर्जन, तो अपराधियों को कौन पकड़ेगा? देखिए ये बात तो क्लियर है कि अपराधियों को पुलिस पकड़ती है, इतना तो कंफर्म है कि अपराधियों को पुलिस पकड़ती है। तो आप यहां पे जो ऑप्शन में पुलिस लिख रहा है इस पे सही मत कर देना, ये गलत आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहां पे देखिए क्या कहा गया है, पुलिस को शिक्षक कहा गया है। ये बात आप हमेशा नोट रखना कि किसको क्या कहा जा रहा है। पुलिस को कहा गया है शिक्षक, ठीक है, पुलिस को शिक्षक कहा गया है, ठीक है, और शिक्षक को राजनीतिज्ञ, जो शिक्षक है उसको कहा गया राजनीतिज्ञ, ठीक है, राजनीतिज्ञ। और जो राजनीतिज्ञ है, जो राजनीतिज्ञ है उसको कहा गया है, राजनीतिज्ञ को क्या कहा गया है? डॉक्टर। राजनीतिज्ञ डॉक्टर कहा गया है। और डॉक्टर को क्या कह रहे हैं भाई? भाई डॉक्टर को क्या कह रहे हैं? डॉक्टर को वकील कह रहे हैं, डॉक्टर को कह रहे हैं वकील, और वकील को कह रहे हैं सर्जन, वकील को कह रहे हैं सर्जन। ये इनके नाम को चेंज करके रखा गया, यानी कि है तो पुलिस, लेकिन इसको क्या कहा जा रहा है? शिक्षक कहा जा रहा है। भाई पुलिस को शिक्षक कहा जा रहा है, लेकिन अपराधियों को कौन पकड़ता है? पुलिस ही पकड़ती है। लेकिन यहां पर पुलिस का अर्थ चेंज कर करके शिक्षक कह दिया, पुलिस का अर्थ चेंज करके शिक्षक कह दिया, तो अपराधियों को कौन पकड़ेगा? शिक्षक पकड़ेंगे, जो कि पुलिस ही है, लेकिन इसको चेंज करके शिक्षक दे दिया है, ठीक है। तो कौन पकड़ेगा? शिक्षक पकड़ेंगे। शिक्षक पकड़ तो पुलिस ही रही है, लेकिन पुलिस को शिक्षक कह रहे हैं, बस फर्क इतना है कि पुलिस को शिक्षक कह रहे हैं, ठीक है। अगर यहां पे पुलिस वाला कोई बंदा है उसको हम शिक्षक कहेंगे तो रहेगा तो वो पुलिस ही, उसको बस चेंज करके शिक्षक कहा गया है आपको दिमाग घुमाने के लिए। तो वही का मतलब है तर्क लगाना, आपको तर्क लगाना होता है इन प्रश्नों में। चलिए आप देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि ड्रीम को कूट भाषा में इतना लिखा जाए और चाइल्ड को इतना, तो लीडर को कूट भाषा में किस प्रकार लिखा जाएगा? अच्छा सवाल है, ये भी SSC का क्वेश्चन पूछा गया। देखिए ड्रीम, सबसे पहले तो मैं ड्रीम ले लेता हूं यहां पे, इसका कोड क्या है? सात आठ जीरो दो छह, सात आठ जीरो दो छह, यही तो है। चाइल्ड का कोड ये रहा C H I L D, इसका कोड पांच तीन सात चार एक सात, पांच तीन चार एक सात, यही है। पूछा क्या है लीडर का, इसका पूछ रहा है, आप तो आसानी से बता देंगे आप, लीडर का पूछ रहा है। देखिए डी का कोड यहां पे कितना है? सात। डी का कोड यहां पे सात, तो डी का कोड यहां पे भी सात आ जाएगा। ये रहा मेरा डी। आर, आर है, ये रहा आर। आर का कोड कितना है? आठ, तो आर का आठ आ जाएगा। ई का कितना है? जीरो, तो ई का यहां पे भी जीरो आ जाएगा। ए, ए का कितना भाई? दो है, तो यहां पे भी ए का दो आ जाएगा। एम, एम मेरा यहां पे नहीं है। सी, सी भी यहां पे नहीं है। एच, एच भी यहां पे नहीं है। आई, आई भी नहीं है। एल, एल का एक है तो एल का एक आ जाएगा। बचा कौन? ई। ई का कोड कितना है? जीरो है, तो जीरो आ जाएगा। दस सत्ताईस जीरो आठ, सबसे पहले तो देखो जीरो आठ लास्ट में किस ऑप्शन में? जीरो आठ एक ही ऑप्शन में, दस सत्ताईस जीरो आठ, यानी कि बी ऑप्शन हमारे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन को आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं, तर्क लगाना होता है बस। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, एक खास कोड में बी ओ आर एन को फाइव थ्री, ये डॉलर का साइन है और ये स्टार का साइन है, इस रूप में लिखा जाता है और न्यूज को इस रूप में लिखा जाता है, तो उसी कोड में एस ओ आर ई को कैसे लिखा जाएगा? आईबीपीएस में आया था ये सवाल। बी ओ आर एन, इसका कोड कितना है? इतना, यानी कि फाइव थ्री, ये डॉलर वाला साइन और ये स्टार का साइन, और फिर न्यूज है N E W S star two four hash, यही तो दिया गया है। तो आपसे श्योर का पूछा है एस ओ आर ई, इसका कोड क्या होगा? एस का कोड देखिए, एस का कोड यहां पे कितना है भाई? एस का कोड हैज, तो यहां पे भी एस का कोड हैज आ जाएगा। ठीक है, चलिए ओ का कोड देखिए थ्री, यहां पे भी थ्री आ जाएगा। आर का कोड देखिए, आर का कोड ये डॉलर वाला साइन ये आ गया। ई का कोड पहचानिए, ई का कोड दो, तो दो आ गया। Star three dollar two, star नहीं hash, sorry hash three dollar two, hash three dollar two, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आसानी से सवाल समझ में आ रहे होंगे। चलिए अब देखते हैं हम अगला सवाल। अगला सवाल है, किसी संकेत में फिश को ई एच आर जी लिखा जाता है तो उसी संकेत में जंगल कैसे लिखा जाएगा? बहुत अच्छा सवाल। फिश एफ आई एस एच, इसको कितना लिखा गया? इतना, यानी कि ई एच आर जी लिखा गया है। अब मैं इसको सबको नंबरिंग कर देता हूं, कौन सा अल्फाबेट कितने नंबर पे आता है। जैसे ये छह नंबर पे आता है, आई नौ पे आता है, एस उन्नीस पे आता है और एच आपका आठ पे आता है। ई पांच पे आता है, एच आठ पे आता है, आर अठारह पे और जी आपका सात पे आता है। ठीक है, अब यहां पे देखना, छह से पांच हो गया, नौ से आठ हो गया, उन्नीस से अठारह हो गया, आठ से सात, सभी में माइनस वन हो रहा है कि नहीं हो रहा? सभी में माइनस वन करके लिखा गया, यानी कि फिश के जो अक्षर हैं उनमें से सब में से एक कम करके ये आया है। अब बिल्कुल वैसे ही यहां बना लेंगे आप, जंगल जी यू एन G L E ये दिया गया है। इसको सबको नंबरिंग कर लूं तो ये आपका पांच पे आता है, ठीक है। L I J K L, L बारह पे आता है, जी आपका सात पे आता है, एन चौदह पे आता है, जे दस पे आता है, एस टी यू ये इक्कीस पे आता है। तो सब में से एक माइनस वन करूंगा तो यहां पे एक माइनस वन करूंगा नौ, भाई दस में से गया नौ, और इक्कीस में से एक गया तो बीस, चौदह में से एक गया तेरह, और सात में से एक गया छह, बारह में से एक गया ग्यारह, और पांच में से एक गया चार। चार नंबर पे कौन आता है भाई? डी आता है। ग्यारह नंबर क्या आता है? आई जे के आता है, ठीक है। छह नंबर पे क्या आता है? एफ आता है। तेरह नंबर पे एम आता है, बीस पे टी आता है, और नौ पे आई आता है। तो I T M F K D, I T M F K D पहला ही ऑप्शन मैच कर रहा है, पहला ही सवाल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सवाल का पहला ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि लेसन को इतना के रूप में कोडित करते हैं, लेसन को इस रूप में कोडित करते हैं, तो उसी कोड में पजल को कैसे कोड करेंगे, यानी इसको इस फॉर्म में कैसे लिखा गया है, पहचान लिया आपने तो फिर इसको भी बना दोगे आप। एफसीआई 2015 में आया था ये सवाल। चलिए, L E double S O N, इसको इतना लिखा गया है ना, चलिए लिख दो भाई, N G U Q M और एल, यही तो लिखा गया है। अब यहां पे आपने आसानी से समझ लेना है क्या हो रहा है। एल कितने पे आता है? बारह पे आता है, ई पांच पे आता है, एस उन्नीस पे, यहां भी एस उन्नीस पे, ओ पंद्रह पे, एन चौदह पे, ठीक है। एल बारह पे आता है, ये तेरह पे आता है, और यू आता है मेरा इक्कीस पे, ओ पी क्यू ये सत्रह पे आता है मेरा क्यू, जी मेरा ई एफ जी सात पे आता है जी, और एन आता है चौदह पे, ठीक है। चलिए बारह से चौदह हो गया भाई, प्लस का दो, पांच से सात हो गया प्लस का दो, उन्नीस से इक्कीस हो गया, यहां भी प्लस का दो। अब यहां उन्नीस से सत्रह हुआ है, यहां माइनस का दो हुआ है, ध्यान रखना। पंद्रह से तेरह हुआ है माइनस का दो, चौदह से बारह हुआ माइनस का दो। पहले तीन में प्लस का दो, बाद के तीन में माइनस का दो, समझ में आ गया? तो इसको भी अब आप बना दोगे आसानी से, ठीक है। चलिए बनाते हैं। P U Z Z L E, numbering करो, ठीक है। पी कितने नंबर पे आता है भाई? अगर मैं पी की बात करूं तो पी आता है आपका ओ पी सोलह नंबर पे भाई, यू आता है इक्कीस पे, जेड छब्बीस पे, जेड छब्बीस पे, एल बारह पे, ई पांच पे। पहले के तीन में प्लस दो, यानी कि सोलह में दो जोड़ूंगा, सोलह में दो जोड़ूंगा तो अठारह, इसमें भी दो जोड़ूंगा तो इक्कीस में दो जोड़ूंगा तो तेईस हो जाएगा, और छब्बीस में दो जोड़ूंगा तो छब्बीस के बाद में एक दो यानी कि दो आ जाएगा।
छब्बीस में अब देखना पहले के तीन में प्लस दो हो गया, बाद के तीन में माइनस दो, अब बाद के तीन में माइनस दो, यहां तक तो प्लस दो कर लिया, यहां माइनस दो, छब्बीस में से दो जाएगा चौबीस, बारह में से दो जाएगा दस, पांच में से दो जाएगा तीन, तीन पे क्या आता है भाई सी, दस पे क्या आता है जे, चौबीस पे क्या आता है एक्स, चौबीस पे एक्स, दो पे क्या आता है बी, तेईस पे क्या आता है, तेईस पे आता है डब्ल्यू, और अठारह पे क्या आता है आर. अब ये बन जाएगा आपका सब में। देखिए तीन में पहले हमने दो प्लस किया, बाद के तीन में माइनस दो। आर डब्ल्यू बी किस ऑप्शन में है, R W B, R W B, R W, R W X, R W B इसमें है, R W X J C, X J C, यानी कि सी ऑप्शन मैच कर रहा है, यही ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को? चलिए अब देखेंगे हम अगला सवाल। अगला सवाल है यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा गया 2016 में। आपके पास दो ट्रायंगल नजर आ रहे हैं और दोनों ही ट्रायंगल में क्या है, सात आठ नौ ग्यारह दस बारह, बीच में संख्या यहां पे नौ दी गई है, यहां बीच में क्या आएगा वही बीच वाली संख्या फाइंड करनी है, यानी कि एक्स, ठीक है, बीच वाली संख्या बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। क्या कर सकते हैं हम इन संख्याओं का, क्या कर सकते हैं भाई हम इन संख्याओं का आखिर क्या करें कि ये नौ हमको मिल जाए। बाहर वाली संख्याओं को जोड़ूं, फिर अंदर वाली का क्या करूं, मल्टीप्लाई करूं, कैसे भी करके नौ लेके आना भाई। चलिए अगर मैं ध्यान रखना, अगर मैं इन बाहर वाली संख्याओं को पहले जोड़ लेता हूं, आठ सात पंद्रह, पंद्रह में नौ जोड़ूंगा भाई चौबीस हो जाएगा, पंद्रह में नौ जोड़ा चौबीस, और अंदर वाली संख्याओं को जोड़ता हूं दस और ग्यारह इक्कीस, इक्कीस में बारह जोड़ो तैतीस। अब देखना पहले मैं अंदर वाली संख्याओं को जोड़ता हूं, दस और ग्यारह इक्कीस, इक्कीस में बारह जोड़ो तैतीस, ये अंदर वाली संख्या है, और बाहर वाली संख्याओं को मैंने जोड़ा था तो कितना आया था चौबीस। तो अंदर वाली संख्याओं के योग में से बाहर वाली संख्याओं का योग घटा दो, यानी कि तैतीस में से घटा दो चौबीस को, तो नौ बचेगा, ठीक है। ऐसे अंदर वाली संख्याओं का रो पंद्रह और सोलह इकतीस, इकतीस में सोलह जोड़ो सत्रह जोड़ो अड़तालीस, बाहर वाली संख्याओं घटा देंगे, बारह और तेरह पच्चीस, पच्चीस में जोड़ दो चौदह, उनतालीस हो जाएगा, घटा दो भाई, तो अड़तालीस में से जाएगा यहां पे उनतालीस, तो यहां पर भी कितना आ जाएगा आपका नौ आ जाएगा, यानी कि एक्स के स्थान पे भी आपका यहां पे नौ आ रहा है, ठीक है। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों हमारे लिए बस एक काम कर दीजिए, आप वीडियो को शेयर और लाइक कर दीजिए, बस इतना काम हम आपके लिए करने को देते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। आप बड़ी आसानी से बटन दबाएंगे शेयर हो जाएगा, बटन दबाएंगे लाइक हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।